हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Satyendra Guru ji पे। दोस्तों इस Video में आपको बताऊंगा reasoning के टॉप 15 प्रश्न के बारे में। दोस्तों आप कोई सा भी एग्जाम देंगे तो आपके पेपर में ऐसा प्रश्न हमेशा देखने को मिलेंगे, क्योंकि reasoning में कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो हमेशा पूछे जाते हैं। उन प्रश्नों को दोस्तों इस Video में शामिल किया हूँ और इन सभी प्रश्नों को Solve करने के लिए इस Video में आपको बहुत ही आसान ट्रिक बताऊँगा, जिसकी सहायता से दोस्तों आप इन सभी प्रश्नों को बिना पेन उठाए Solve करेंगे मात्र कुछ ही सेकंड में। और इस Video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, जैसे कि प्रश्न हम लोग के सामने दिया है, प्रश्न है ए के विपरीत अक्षर ज्ञात करें। हमारे पास डाइस का एक प्रश्न दिख रहा है, ओपन डाइस है, इसमें बताना है ए के विपरीत कौन सा अक्षर होगा। इसके लिए चार ऑप्शन दी गई है। और भी प्रश्न है विषम की पहचान करें। हमारे पास चार ऑप्शन दी गई है, इनमें से कौन सा ऑप्शन अलग है यही हमको बताना है, ठीक है। और ये पार्ट नंबर सैंतालीस है दोस्तों, और ये पार्ट नंबर सैंतालीस है दोस्तों। जिसने पार्ट नंबर छियालीस तक नहीं देखे हैं तो इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर जरूर देख लीजिए, क्योंकि सारे का सारे पार्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट और रिपीटेड प्रश्न का है, ठीक है। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहले नंबर प्रश्न से कि क्या कह रहा है और कैसे करेंगे इस तरीके के प्रश्न को। चलिए आपका पहला प्रश्न है ऑड ऑन आउट, यानी कि क्लासिफिकेशन चैप्टर से लिया गया है। क्या है, विषम की पहचान करें। यहाँ पर हम सभी लोग देख रहे हैं हमारे पास चार ऑप्शन दी हुई है, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा यही हम लोगों को बताना है। तो यहाँ पर हम सभी देखेंगे कि मेरे दोस्त यहाँ पर देखो, जैसे हम बारी बारी से सभी को चेक करते हैं। अगर हम ऑप्शन सी को देखें, अगर हम ऑप्शन सी को देखें तो 18 से 320 कैसे बन सकता है। देखो 18 से 320 करने के लिए 18 का स्क्वायर हमें करना होगा। 18 का स्क्वायर होता है 324, लेकिन यहाँ पर 320 है, इसका मतलब 18 का स्क्वायर करके माइनस चार कर देंगे तो 320 बन जाएगा। जी बिल्कुल सही। उसी प्रकार 24 से 572 कैसे बन सकता है, 24 से 572 कैसे बन सकता है। इस 24 का स्क्वायर होता है 576 और यहाँ पर 572 लिखा है, यानी 24 का स्क्वायर में से माइनस चार किया गया है तब जाके यहाँ पर 572 बना है। अच्छा, ऑप्शन हम बी को यहाँ पर देखते हैं। ऑप्शन बी में क्या है, 9 का स्क्वायर करके ऑप्शन बी में क्या किया गया है उसको ध्यान से देखेंगे। 9 का स्क्वायर करके उसमें से भी माइनस का चार किया गया है, क्योंकि देखो ध्यान से 9 का स्क्वायर इक्यासी होता है और उसमें से माइनस चार कर देंगे तब जाके सतहत्तर बनेगा। जबकि ऑप्शन नंबर ए में ऐसा बात नहीं है। क्यों? क्योंकि ऑप्शन नंबर ए का तेरह का स्क्वायर होता है एक सौ उनहत्तर और एक सौ उनहत्तर में से पाँच, एक सौ उनहत्तर में से छः घटाएंगे तब जाके एक सौ तिरसठ बनेगा, इसीलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है मेरे दोस्त, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस प्रश्न को समझ चुके होंगे। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन क्या है मेरे दोस्त, कह रहा है दिए गए शब्द को शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित करने पर कौन सा शब्द पांचवें स्थान पर आएगा। हमारे पास देखो पांच वर्ड दिया गया है और हाल ही में सीजीएल एसएससी में पूछा गया है। हाल ही में क्या कह रहा है कि हमारे पास पांच वर्ड दिया गया है, इसको अल्फाबेट में यानी अल्फाबेट के अनुसार डिक्शनरी में वर्ड को अरेंज किया जाता है। यानी जिस तरह अल्फाबेट में पहले ए लेटर वाला आता है, फिर बी आता है, फिर सी आता है, उसी प्रकार वर्ड को भी उसमें सीक्वेंस से सजाया जाता है डिक्शनरी में। तो वही बात कह रहा है कि जब इसको सजाएंगे तो पांचवें स्थान पर कौन सा वर्ड आएगा। तो चलेंगे सबसे पहले इसमें हम लोग चेक क्या करते हैं मेरे दोस्त, सबसे पहले यहाँ पर देख रहे हैं डब्ल्यू आर ए, यहाँ भी डब्ल्यू आर ए, यहाँ भी W R A, W R A, W R A, सब जगह क्या है, कॉमन है। डब्ल्यू आर ए सब जगह कॉमन है, तो इसके आधार पे तो हम नहीं बना बता सकते हैं कि सबसे पहले वर्ड कौन आएगा। चलेंगे अब हम अब देखते हैं एक नंबर में जो वर्ड दिया गया है इसमें पी है। अच्छा, जो दो नंबर में वर्ड दिया गया है इसमें टी है, जो तीन नंबर में वर्ड दिया गया है उसमें एस है। अच्छा, जो चार नंबर में वर्ड दिया गया है उसमें एन है और पांच नंबर में वर्ड दिया गया है उसमें सी है। तो ये बताइए P S C T N में सबसे पहले कौन आता है मेरे दोस्त? सबसे पहले आता है सी। सी किस ऑप्शन, कौन सा वर्ड में दिया? पांचवा वर्ड में सी दिया, इसका मतलब पांचवा जो वर्ड है ये आएगा सबसे पहले, ठीक है। अच्छा, दूसरे नंबर पे कौन आएगा मेरे दोस्त? दूसरे नंबर पे जो वर्ड आएगा वो आएगा हमारा चौथा। दूसरे नंबर पर वर्ड आएगा वो चौथा नंबर, क्योंकि उसके बाद में एन आता है, ठीक है, इसीलिए पांचवा दूसरे नंबर पर चौथा वर्ड आ जाएगा। अच्छा, तीसरे नंबर पर कौन सा वर्ड आएगा? तीसरे नंबर पे जो वर्ड आएगा वो पहला नंबर आ जाएगा, क्योंकि पी आता है तो पहला हो जाएगा। अच्छा, चौथे नंबर पे कौन सा वर्ड आ जाएगा? एस और टी में, यहाँ टी है यहाँ पर एस है, तो एस आता है पहले कि टी आता है? पहले आता है एस। एस का मतलब तीसरा वर्ड आ जाएगा पहले, और लास्ट में कौन आएगा? दूसरा। हम लोगों से पूछा गया कि पांचवा वर्ड कौन सा होगा, तो ये बताइए पांचवा वर्ड यहाँ पर कौन सा आया है? दूसरा, यानी दूसरा कौन सा है? Wrath, W R A T H, W R A T H, option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त, ठीक है। आप बात को बिल्कुल समझ चुके होंगे, क्योंकि पांचवें नंबर पे जो वर्ड आएगा ना मेरे दोस्त वो ऑप्शन नंबर सी वाला आएगा, ठीक है मेरे दोस्त। तो मुझे पूरा भरोसा हो चुका है कि आप लोग इस प्रश्न को भी समझ चुके होंगे, इसीलिए अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन वेन डायग्राम से लिया गया है और क्या कह रहा है ध्यान से देखेंगे। कह रहा है विकेट की कुल संख्या कितनी है, विकेट विकेटों की कुल संख्या कितनी है। मेरे दोस्त मैं आपको सबसे पहले एक बात बताना चाहता हूं कि देखो ये सर्किल वाला जितना भी भाग दिया हुआ है ना, ये सर्किल वाला जितना भाग दिया है ये किसको दर्शाता है? ये ट्रक को दर्शाता है। अच्छा, जो आयत वाला ये भाग दिया हुआ है, जो आयत वाला भाग दिया है ये किसको दर्शाता है? जो आयत है ये बॉल को दर्शाता है। अब विकेट किनको दर्शाता है? तो विकेट दर्शाता है त्रिभुज को, ठीक है, विकेट त्रिभुज को दर्शाता है। ये जो है <clears throat> देखा यहाँ पर ट्रक जो है ये हमारा सर्किल को दर्शाता है। अच्छा, जो यहाँ पर सर त्रिभुज है ये दर्शाता है विकेट को, और जो आयत की तरह है ये दर्शाता है बॉल को। लेकिन हम लोगों से पूछा गया है कि विकेट की कुल संख्या बताइए। विकेट की कुल संख्या बताने का मतलब वह भाग जो केवल त्रिभुज में आता हो उसे विकेट बोला गया है। तो त्रिभुज के भीतर जितना भी मेरे दोस्त नंबर है ना, सभी को ऐड कर दो। कितना है त्रिभुज के भीतर जितना भी नंबर है इन सभी को हम यहाँ पर ऐड करते हैं। सबसे पहले क्या है, चार है, उसके बाद में क्या है, तेरह है, उसके बाद में क्या है, आठ है, उसके बाद में क्या है मेरे दोस्त, सोलह है। इन सबको तुम ऐड कर दो। सबको ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, सोलह आठ चौबीस, चौबीस चार कितना हो जाएगा, अट्ठाईस। अट्ठाईस में हम जब तेरह को ऐड करेंगे कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, इकतालीस हो जाएगा। इसका राइट आंसर इकतालीस किस ऑप्शन में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मेरे दोस्त। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ अब हम लोग बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन यदि चौंसठ हैज अंठावन हैज बत्तीस को मिलाकर उसने माइनस छब्बीस बनाया है और एक सौ चार हैज सत्रह हैज आठ नौ को माइनस दो लिखा है, उसी प्रकार छप्पन हैज सात हैज चौबीस को क्वेश्चन मार्क के जगह पे क्या लिखा जाएगा। तो मेरे दोस्त सबसे पहले यहाँ पर हम लोग देखेंगे, क्या देखेंगे कि यहाँ पर देखो जहाँ भी हैज है ना उसके जगह पे तुम्हें माइनस लेना है, जहाँ भी हैज है उसके जगह पे तुम्हें माइनस लेना है। ठीक है, ये बात आप लोग समझिए। हैज के जगह पे क्या लेना है, जहाँ भी हैज है मेरे दोस्त उसके जगह पे तुम माइनस लो और क्वेश्चन को तुम बनाओ, क्वेश्चन को बनाओ। यहाँ पर क्या है, पहले जो समीकरण दिया गया इसमें दिया गया है क्या, चौंसठ है ना, ये बात समझ रहे कि नहीं आप लोग, बिल्कुल समझना पड़ेगा। चौंसठ, उसके बाद में हैज है तो इसके जगह पे माइनस, उसके बाद में अंठावन है, उसके बाद फिर से है माइनस कर देंगे आप बत्तीस। इनको सॉल्व करने के बाद मेरे दोस्त माइनस छब्बीस आना चाहिए, तभी जाके हम हैज के जगह पे माइनस सेटिस्फाइड करेगा। अब हम इनको सॉल्व करेंगे तो इनको जब हम सॉल्व करेंगे मेरे दोस्तों देखो माइनस वालों एक साथ जुटेगा, ये चौंसठ ऐसे ही ठीक है, माइनस माइनस वाले को एक साथ जोड़ दो, आठ और दो दस के जीरो, हासिल कितना एक, पाँच और तीन आठ, एक हासिल कितना नौ, नब्बे हो गया। अब चौंसठ में से नब्बे तो घटेगा नहीं, तो नब्बे में से चौंसठ को तुम घटा दो, नब्बे में से चौंसठ को घटा दो तो दस में से चार जाएगा तो छः बचेगा। अच्छा यहाँ कितना बचा, अब यहाँ बचा मेरे दोस्त आठ, आठ में से छः जाएगा तो दो बचेगा, लेकिन माइनस का, क्योंकि हमने उल्टा घटाए हैं, उल्टा घटाए हैं तो माइनस छब्बीस। इसका मतलब इसको सॉल्व करने के बाद माइनस छब्बीस भी आना चाहिए और माइनस छब्बीस आ गया, इसका मतलब हैज के जगह पे माइनस सेटिस्फाइड कर दिया। आगे क्या है, एक सौ चार हैज सत्रह हैज नवासी को सॉल्व करने का माइनस दो आना चाहिए, बिल्कुल सही।
एक सौ चार, उसके बाद माइनस लेंगे सत्रह, उसके बाद माइनस लेंगे आठ नौ। इनको सॉल्व करने के बाद मेरे दोस्त कितना आना चाहिए, इनको सॉल्व करने के बाद माइनस दो आना चाहिए। ठीक है, करके देखते हैं हम, चलिए करके हम देखते हैं। यहाँ माइनस वाले को एक साथ जोड़ दो, ये एक सौ चार ऐसे ही ठीक है, माइनस ये जुड़ जाएगा, नौ और सात सोलह के छः हासिल कितना एक, आठ और एक नौ, नौ और एक हासिल कितना दस, एक सौ छः हो गया। और एक सौ चार में से एक सौ छः घट नहीं सकता, तो एक सौ छः में से एक सौ चार घटेगा तो बिल्कुल माइनस का दो आ जाएगा। इसका मतलब ये बात भी बिल्कुल सेटिस्फाइड हो गया। तो हम इसी प्रकार ये जो समीकरण दिया है इसको हम निकाल सकते हैं। कैसे, यहाँ पर छप्पन दिया है, छप्पन ऐसे ही ठीक है, माइनस का सात और माइनस का चौबीस। अब हम इनको सॉल्व कर देंगे, बस यहाँ माइनस वाले को एक साथ जोड़ दो, ये छप्पन ऐसे ही ठीक है, माइनस चौबीस में सात को जोड़ेंगे तो इकतीस हो जाएगा, बिल्कुल सही। अच्छा छप्पन में से इकतीस को घटाएंगे तो कितना बचेगा, छः में से एक जाएगा तो पाँच बचेगा। यहाँ कितना बचा, यहाँ बचा पाँच, पाँच में से तीन जाएगा तो दो बचा। इसका जो राइट आंसर हुआ मेरे दोस्त कितना, पच्चीस आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। ठीक है मेरे दोस्त, कितना मजेदार प्रश्न था। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन संख्या पाँच की तरफ। पाँच नंबर प्रश्न कह रहा है, ध्यान से देखेंगे, यदि इकतीस अगस्त दो हज़ार को शुक्रवार था तो इकतीस अगस्त दो हज़ार नौ को सप्ताह का कौन सा दिन था, ये बात को बताना है। सबसे पहले आपको एक चीज दिख रहा होगा कि CHSL के एग्जाम में इसको पूछा गया है और हाल ही में पूछा गया है। इकतीस अगस्त 2000 को शुक्रवार, यानी इकतीस अगस्त और इकतीस अगस्त दिन और महीना सेम है, केवल डिफरेंस अंतर कितना है, अंतर है केवल साल का, यानी यहाँ पर है 2009, यहाँ पर है 2000। तो इनका हम लोग कैसे इसको सॉल्व करते हैं, सबसे पहले इसको हम अंतर निकालते हैं, किनका अंतर, वर्ष का, क्योंकि महीना तो सेम है। तो 2009 में से हम 2000 को घटाएंगे तो कितना साल का अंतर आएगा मेरे दोस्त, कितना साल का अंतर आएगा, अंतर आएगा 9 साल का। ठीक है, पर ये 9 में भी आए हुए लीप ईयर को भी ऐड करना होगा, क्योंकि मेरे दोस्त एक वर्ष में एक लीप ईयर, एक वर्ष में एक विषम दिन होता है, लेकिन लीप ईयर जब आता है तो दो विषम दिन हो जाता है, बिल्कुल। तो यहाँ पर इसका अंतर आया नौ वर्ष। इस नौ वर्ष में आए हुए लीप ईयर को भी जोड़ा जाता है। तो नौ वर्ष में हम कैसे लीप ईयर निकालेंगे, इसको चार से भागा देंगे, तो चार से भागा देंगे तो भागफल आएगा दो, केवल भागफल से मतलब रखा जाता है और मेरे दोस्त पॉइंट में इसको हम नहीं ले सकते, तो इसमें दो विषम दिन आएगा। ठीक है, इसमें विषम दिन कितना आएगा दो, तो दो को हम ऐड करेंगे। अच्छा मेरे दोस्त, बहुत सारे बच्चे कह रहे होंगे सर जो दो हज़ार है ना, जो दो हज़ार वर्ष है ये लीप ईयर है, तो यहाँ पर लीप ईयर की संख्या तीन जोड़नी चाहिए, क्योंकि पहला वर्ष दो हज़ार जो लीप ईयर की संख्या होगी वो पहला हो जाएगी दो हज़ार, अगला हो जाएगी 2004 और अगला हो जाएगी 2008। नहीं बाबू, क्यों? हमें लेना है 2004 एक हमने लीप ईयर और 2008 हमने लीप ईयर दो यहाँ पर काउंट कर लिए हैं। हमने 2000 लीप ईयर इसलिए काउंट नहीं किए हैं क्योंकि अगस्त महीना है, फरवरी अगर होता तब न जाके हम इसमें इसको भी लीप ईयर में काउंट करते। ये महीना जो है अगस्त के बाद से है, अगस्त से बाद से है, इसीलिए लीप ईयर हम नहीं लेंगे क्योंकि फरवरी यूज हमने नहीं किया है। तो ये बात समझ गए हैं, तो इसीलिए हम दो लीप ईयर को इसमें ऐड करेंगे। तो नौ और दो कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, नौ और दो ग्यारह हो जाएगा। ग्यारह, ग्यारह में विषम दिन हम निकालेंगे, सात से भागा देंगे तो सात से भागा देंगे तो कितना हो जाएगा, सात कम सात चार, चार बच जाएगा शेष, यानी कि चार विषम दिन आ गया। अब हम करेंगे क्या, हम लोग कैलेंडर में आगे जा रहे हैं तो 2000 से हम लोग 2009 पे जा रहे हैं, इसका मतलब कैलेंडर में आगे जा रहे हैं। तो शुक्रवार में हम चार दिन प्लस करेंगे, शुक्रवार में हम चार दिन प्लस करेंगे तो कौन सा दिन हो जाएगा, शुक्रवार में चार दिन प्लस करो, एक जोड़ेंगे तो शनिवार, दो जोड़ेंगे तो रविवार, तीन जोड़ेंगे तो सोमवार, चार जोड़ेंगे तो मंगलवार। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मंगलवार, इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त। ठीक है, चलिए दोस्त अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन संख्या पाँच, सॉरी चलिए क्वेश्चन संख्या छः की तरफ हम लोग आ चुके हैं। और क्वेश्चन संख्या छः क्या कह रहा है मेरे दोस्त, ध्यान से देखिएगा। कह रहा है दिए गए आरेख में त्रिभुज की संख्या बताइए। दिए गए आरेख में कितने त्रिभुज है, ये आकृति जो दिख रही है इसमें कितना त्रिभुज है मेरे दोस्त। और आपको नजर आ रहा होगा कि सी एच एस एल ने इसको 2023 में ही पूछा है, हाल ही के एग्जाम में पूछा गया है। बिल्कुल आसान और मजेदार प्रश्न है, लेकिन इसको पूछ लिया गया है। इसको हम कैसे करेंगे ध्यान से देखिए। आपको सबसे पहले मैं एक बेसिक फिगर बताता हूँ। जैसे हमारे पास इस एक बेसिक फिगर ऐसे है, ऐसे बेसिक फिगर बताया है, इसमें हम त्रिभुज काउंट करें तो कितना हो जाएगा, एक। जैसे इसके इस वर्टेक्स से इसके अपोजिट साइड पे एक रेखा खींचूं यहाँ पर, तो अब इसमें कितना त्रिभुज हो जाएगा, तो इसमें दो त्रिभुज होगा, ये सॉरी तीन त्रिभुज होगा। ये पहला त्रिभुज, ये दूसरा त्रिभुज और एक ये पूरा, ये पूरा बारह वाला। इस बेसिक फिर त्रिभुज में ये जो बेसिक फिगर दी हुई है इसमें टोटल कितना त्रिभुज बनता है, तीन बनता है। ये बात समझ में आया कि नहीं आया आपको? बिल्कुल आया होगा। तो चलिए जब ये बात आप लोग समझ चुके हैं तो इसको चुटकी बजाते हैं, कैसे हम सॉल्व करा देते हैं, ध्यान से देखिए। आपको मैं बताता हूँ बारी बारी से। देखो यहाँ पर ऐसा ही एक त्रिभुज बनाया गया है, बेसिक पहले काउंट करो, ऐसा ही बनाया गया है, बिल्कुल ऐसा। तो इसमें टोटल कितना त्रिभुज हो जाएंगे, तीन। ऐसा एक नीचे बनाया हुआ है, ध्यान से देख रहे हैं, फिर से समझाते हैं, देखो कैसे। एक त्रिभुज मेरे दोस्त देखो ऐसे यहाँ पर बनाया हुआ है, एक त्रिभुज यहाँ पर बनाया हुआ है ऐसा, तो इसमें कितना त्रिभुज हो जाएंगे, इसमें तीन त्रिभुज हो जाएंगे, हो जाएंगे कि नहीं, बिल्कुल हो जाएंगे। अच्छा मेरे दोस्त, यहाँ पर ऐसा ही त्रिभुज एक यहाँ पर उल्टा करके बना दिया गया है, ये बात समझ रहे हैं। एक त्रिभुज यहाँ पर भी बना दिया गया है, तो इसमें कितना त्रिभुज हो जाएंगे, देखो तीन त्रिभुज हो जाएंगे इसमें, तीन त्रिभुज हो जाएंगे इसमें, तीन त्रिभुज हो जाएंगे इसमें। कितना त्रिभुज अभी तक तुमने काउंट कर लिया, तो अभी तक तीन त्रिकी नौ त्रिभुज काउंट कर लिया, बीच में प्लस। और देखो, और मेरे दोस्त एक चीज आपने भूल गया, ये छोटा वाला भी तो त्रिभुज ऐसा ही बना है, छोटा वाला भी तो त्रिभुज ऐसा बना है, देख रहे हो, तो इसमें भी तीन बनेगा। जस्ट यहाँ पर भी बनाया हुआ है मेरे दोस्त, यहाँ पर भी, तो इसमें भी तीन बनेगा, और ऐसा ही एक नीचे यहाँ पर भी बनाया हुआ है, तो नौ त्रिभुज यहाँ से आ जाएंगे, नौ त्रिभुज आ जाएंगे यहाँ से। ये बात समझ चुके हैं, बिल्कुल नौ त्रिभुज यहाँ से आ जाएंगे। और एक्स्ट्रा त्रिभुज बन रहे हैं, वो एक्स्ट्रा त्रिभुज कौन कौन से हैं हम आपको काउंट करके बताते हैं। देखो वो एक्स्ट्रा त्रिभुज कौन है, एक तो ई वाला त्रिभुज है, है बिल्कुल, और जस्ट एक ये पूरा वाला दो त्रिभुज यहाँ से एक्स्ट्रा आ गया। अच्छा, और एक्स्ट्रा त्रिभुज बाएं बगल, एक त्रिभुज ई छोटा वाला और एक त्रिभुज ई बारह वाला, तो दो त्रिभुज यहाँ से आ गया। अब तुम ऐड कर लो कितना हो जाएगा, तो दो इनको ऐड करोगे तो नौ नौ अठारह दो बीस और दो कितना बाईस त्रिभुज इसमें टोटल हो जाएंगे। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मेरे दोस्त। और एक और तरीका है मेरे दोस्त इसको सॉल्व कराने का, कैसे दूसरा तरीका भी बता देते हैं। जब हमने ये बेसिक आकृति को तुम काउंट किए हो, देखो, और हम इसको बता देते हैं पहले बेसिक त्रिभुज को तुम जब काउंट किए हो तो देखो कैसे काउंट किए हो। यहाँ पर ये आकृति है, यहाँ से एक लाइन खींचा हुआ है और एक लाइन हम ऐसे खींच दे, ठीक है, एक लाइन हम ऐसे खींच दे। यहाँ पर देख रहे हैं मेरे दोस्त, इस वाले आकृति में टोटल कितना त्रिभुज है, अभी हम लोगों ने सीखा है तीन त्रिभुज है, है ना। अच्छा मेरे दोस्त, अगर हम यहाँ पर एक लाइन ऐसे खींच दे, अब इसमें कितना त्रिभुज हो जाएंगे, देखो इस बार इस बेस पे तीन त्रिभुज बना है, सिमिलरली इस बेस पे भी तो तीन त्रिभुज बनेगा, एक दो और एक नंबरिंग करके। इस बेस पे तीन त्रिभुज, इस बेस पे तीन त्रिभुज, टोटल इस आकृति में छह त्रिभुज बना है, ठीक है। उसी प्रकार मेरे दोस्त यहाँ पर देख रहे हैं ऐसा आकृति जो बनाया हुआ है यहाँ पर और एक क्रॉस किया है, तो इसमें कितना छह त्रिभुज हो जाएंगे, सिमिलरली इसमें भी छह त्रिभुज हो जाएंगे, सिमिलरली यहाँ पर भी छह त्रिभुज हो जाएंगे। तो छह त्रिकी अठारह, छह तिरकी अठारह त्रिभुज इसमें हो जाएंगे, बीच में प्लस एक ई छोटा वाला और एक ई पूरा बड़ा वाला, दो त्रिभुज यहाँ से और दो त्रिभुज यहाँ से, तो चार और इसमें एक्स्ट्रा हो गए, एक्स्ट्रा त्रिभुज चार हो गए, तो अठारह या चार कितना हो गया, बाईस हो गया, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया है। ऐसे भी बना सकते हैं मेरे दोस्त, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलेंगे।
अगला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, कह रहा है ए के विपरीत अक्षर ज्ञात करें, ए के विपरीत अक्षर ज्ञात करें। मेरे दोस्त इस प्रश्न को कराने से पहले मैं आपको एक चीज कह रहा हूं कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर दे मेरे दोस्त, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ओपन डाइस का एक प्रश्न है, ए के विपरीत अक्षर ज्ञात करना है। तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा मेरे दोस्त, ध्यान से देखिएगा। जैसे ए कहाँ पर है तो ये यहाँ पर है। आपको एक ट्रिक बताता हूँ, जब भी डाइस के पट्टी जब इस प्रकार खोल कर दी गई होती है, जैसे मान लीजिए हमारे पास ये तीन सरफेस है डाइस का, तो इसमें एक्चुअल होता है क्या, देखो इसमें एक्चुअल में हम लोग करते क्या है, ध्यान से देखिएगा, इसमें विपरीत निकालना है ना, तो ये अल्टरनेट जो एक के छोड़कर जो अल्टरनेट सरफेस होती है अपोजिट होती है। जैसे इसका अपोजिट हो जाएगा ई और इसका अपोजिट हो जाएगा ई, ई बीच में बीच में एगो बॉक्स को छोड़ देते हैं, एक सरफेस को छोड़ देते हैं और हम अपोजिट लेटर निकाल लेते हैं। कैसे, ध्यान से देखेंगे, ए का अपोजिट क्या होगा, ए का अपोजिट हो जाएगा बी, क्योंकि बीच में एक सरफेस को छोड़ देना है। ए का अपोजिट हो जाए, हम सभी को चाहे तो निकाल सकते हैं, कैसे, सबका हम निकाल सकते हैं आसानी से। ए का अपोजिट हो जाएगा बी, आर का अपोजिट हो जाएगा डी, क्यों, क्योंकि बीच में एक का गैप है। तो ए का अपोजिट क्या हो गया मेरे दोस्त, ए का अपोजिट हो गया बी, ठीक है, और बी का अपोजिट हो गया ए। चाहो तो तुम आर और डी को भी निकाल सकते हो, आर का अपोजिट हो जाएगा डी, आर का अपोजिट डी, डी का अपोजिट आर, और के का अपोजिट सी हो जाएगा, क्योंकि इसके बीच में भी एक सरफेस का गैप है, है ना। तो के का जो अपोजिट हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, के का अपोजिट सी, सी का अपोजिट के, लेकिन सी का अपोजिट के। लेकिन हम लोगों से पूछा क्या गया है, हम लोगों से पूछा गया है ए के अपोजिट, तो ए का अपोजिट क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, इसकी जस्ट तीसरी, प्रत्येक तीसरी सरफेस एक दूसरे का अपोजिट होती है, एक दो तीन, तो इसका मतलब ए का अपोजिट बी हो जाएगा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है मेरे दोस्त, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न की तरफ अब हम लोग चलेंगे, अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, छह व्यक्ति A B C D E F एक कतार समूह में चर्चा में संलग्न थे, ठीक है। ए डी के ठीक पहले किंतु बी के बाद बोलता है। देखो इसको हम ए रैंकिंग का प्रश्न है तो इसको हम बनाते हैं मेरे दोस्त कैसे, छह व्यक्ति हैं A B C D E और एफ, सामूहिक चर्चा में संलग्न थे। तो सबसे पहले हम नंबरिंग करते हैं, एक पहला व्यक्ति हो जाएगा, यहाँ पर दूसरा व्यक्ति हो जाएगा, यहाँ पर तीसरा व्यक्ति हो जाएगा, यहाँ पर चौथा व्यक्ति हो जाएगा, यहाँ पर पांचवा व्यक्ति हो जाएगा। ये बात समझ रहे हैं आप लोग, ठीक है। चलिए तो इसी प्रकार इसको हम रीअरेंज करेंगे। क्या कह रहा है ध्यान से देखेंगे, ए क्वेश्चन कर रहे हैं, हम बनाना शुरू कर रहे हैं यहाँ से, ए डी के ठीक पहले, पहले जो होगा वो ऊपर होगा पहले, अब बाद में जो होगा वो नीचे होगा। ये बात को विशेष रूप से ध्यान में रख कर ही बनाइएगा। क्या है, ए डी के ठीक पहले बोलता है, ए जो है वो डी के ठीक पहले है तो ए डी के ठीक पहले है तो डी से ऊपर आ जाएगा। ए डी के ठीक पहले बोलता है, ए डी के ठीक पहले बोलता है, किंतु बी के ठीक बाद में बोलता है। ए डी के ठीक पहले बोलता है किंतु बी के बाद में बोलता है। किंतु का प्रयोग मेरे दोस्त हमेशा फर्स्ट पर्सन के लिए होता है, यानी फर्स्ट नाम के लिए, सब्जेक्ट के लिए। ए डी के ठीक पहले है किंतु बी के बाद में बोलता है, बी के बाद में कौन बोलता है, ए, तो यहाँ पर आ जाएगा बी। ये बात समझ चुके आप लोग बिल्कुल। अच्छा, आगे प्रश्न कहता है एफ, यहाँ देखो बी एफ के ठीक बाद बोलता है, जो बी है ना एफ के ठीक बाद में बोलता है तो ऊपर में आ जाएगा एफ, क्योंकि बी एफ के बाद बोलता है तो ऊपर में एफ आ जाएगा। आगे प्रश्न कहता है यदि सी डी के ठीक बाद, यदि सी डी के ठीक बाद, जो सी है ना वो डी के ठीक बाद, जो सी है वो डी के ठीक बाद, डी के ठीक बाद किंतु ई से पहले बोलता है। किंतु का प्रयोग फर्स्ट नाम के लिए, सी डी के बाद किंतु ई से पहले बोलता है, इसका मतलब जो सी है ना डी के बाद में किंतु ई से पहले बोलता है, तो इनके सबसे नीचे में आ जाएगा ई बोलता है। तो निम्नलिखित में से किसके, किसने चर्चा का आरंभ किया था, ये बताइए। सबसे पहले बोलना कौन से व्यक्ति ने शुरू किया था, तो सबसे पहले बोला था एफ, क्योंकि सबसे ऊपर है तो इसी ने आरंभ किया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ऐसे बनाते हैं मेरे दोस्त रैंकिंग के प्रश्न को। ये बात को समझे कि नहीं समझे, बिल्कुल समझ चुके होंगे मेरे दोस्त। अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, श्रृंखला को पूरा करें। हमारे पास एक सीरीज दी हुई है, इस सीरीज में क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, यहीं पकड़ना है। तो यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले क्या है, कौन कौन से नंबर का यूज किया गया है। सबसे पहले आठ है, उसके बाद में दस है, उसके बाद में दस के बाद में क्या है, चौदह है, इस चौदह के बाद में क्या है, बीस है, आई बीस के बाद में क्या है, क्वेश्चन मार्क है। क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा, यही बात को बताना है। सबसे पहले देखेंगे कि आठ से दस हम लोग कैसे बना सकते हैं। आठ से दस बनाने के लिए प्लस का दो किया गया होगा। अच्छा, दस से चौदह बनाने के लिए प्लस का चार करना होगा, ठीक है। उसी प्रकार चौदह से बीस बना है प्लस का छः करके, समझ रहे हैं। तो ये बताइए बीस में कितना प्लस करना होगा। हम सभी कोई देख रहे हैं पहले प्लस का दो हो रहा है, दो में दो भर के प्लस चार हो रहा है, चार के बाद छः आ रहा है तो छः के बाद आठ आ जाएगा। तो बीस में हम आठ को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, अट्ठाईस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मेरे मित्र अट्ठाईस, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कितना आसान प्रश्न है, इसका right answer B, option number B सही।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, कह रहा है जिस प्रकार 23 का रिलेशन 531 के साथ में है, उसी प्रकार 27 का रिलेशन क्वेश्चन मार्क के साथ में है। क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा, यही बात को बताना है। सबसे पहले देखेंगे कि हम लोग 23 से, यहाँ पर जो 23 लिखा हुआ है, ये 23 से 531 हम लोग कैसे बना सकते हैं। उसके बाद उसी प्रकार 27 लिखा है, इसका जो रिलेशन हो जाएगा क्वेश्चन मार्क से। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि इसमें लॉजिक क्या-क्या लग सकता है। तो देखो यहाँ पर हम लोग देखेंगे 23 से 531 कैसे बन सकता है। मेरे दोस्त हम सभी को ही जानते हैं जो 23 का स्क्वायर होता है वो 529 होता है। जो 23 का स्क्वायर होता है वो 529 होता है। 23 का स्क्वायर करके 23 का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा 529। 23 का स्क्वायर करेंगे तो 529 हो जाएगा और प्लस का इसमें दो कर देंगे तब जाके इकतीस बनेगा। ये बात समझ रहे हैं, क्योंकि 23 का स्क्वायर होता है 529 और 529 में दो जोड़ेंगे तभी तो जाके 531 बनेगा। बिल्कुल सही कहे आपने। उसी प्रकार यहाँ पर हम बना देंगे, जो 27 लिखा हुआ है 27 से क्वेश्चन मार्क बना देंगे। क्या करेंगे, 27 जो लिखा है इनका हम करेंगे स्क्वायर, 27 का स्क्वायर करके प्लस का इसमें दो कर देंगे। 27 का जो स्क्वायर होता है मेरे दोस्त वो कितना होता है, 27 का जो स्क्वायर होता है वो कितना होता है, 729 होता है। इसको हम स्क्वायर करके भी दिखा देते हैं। जैसे स्क्वायर का मतलब होता है 27 गुना 27, तो इसको 27 से 27 में गुना करके चेक करा देते हैं। सात सत्ते उनचास के नौ हासिल कितना, चार, सात दूनी <clears throat> सात सत्ते उनचास के नौ हासिल कितना मेरे दोस्त, तो चार हो जाएगा। अच्छा यहाँ हो जाएगा सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, अट्ठाईस, अट्ठाईस, अट्ठाईस और चार बत्तीस के दो हासिल कितना, तीन, दो तीन चार तीन सात। बिल्कुल सत्ताईस का जो स्क्वायर होता है सात सौ उनतीस होता है। ये हम गुना करके डायरेक्ट दिखा दिए। इसमें प्लस का दो करेंगे तो इसमें प्लस दो करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पर प्लस का दो करेंगे तो कितना आएगा सात सौ इकतीस, उनतीस में दो करेंगे तो सात सौ इकतीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और 731 को किस ऑप्शन में रखा गया है, ऑप्शन नंबर सी में रखा गया है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस प्रश्न को समझ चुके होंगे। ठीक है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रश्न था। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलेंगे। अगला क्वेश्चन ये भी एनालॉजी से रिलेटेड ही है। कह रहा है बनारसी का जिस प्रकार संबंध गंगा से है, ठीक उसी प्रकार मथुरा का संबंध क्वेश्चन मार्क से। तो ये बात को बताइए कि इसमें क्या लॉजिक है। हम सभी जानते हैं कि जो बनारस है ना वो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। उसी प्रकार जो मथुरा है वो कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है, तो जो मथुरा है वो यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यमुना। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करें मेरे दोस्त। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलेंगे।
अगला क्वेश्चन क्या है? अगला जो क्वेश्चन कर रहा है, किसी विशिष्ट कूट भाषा में, कूट भाषा में जैसे P E R M I T को जी आर एन आई भी के, के रूप में लिखा जाता है, तो उसी भाषा में C O N D U C E को कैसे लिखा जाएगा? तो ध्यान से देखेंगे यहाँ पर, जैसे यहाँ पर क्या लिखा है पी, उसके बाद में क्या लिखा है पी के बाद में लिखा है E, P E R, P E R M I, उसके बाद में टी लिखा है। P E R M I T, permit को उसने क्या लिखा है? उसने लिखा है जी। ध्यान से समझिए, परमिट को उसने क्या लिखा है? जी लिखा है। क्या लिखा है? तो जी लिखा है। उसके बाद में क्या लिखा है? परमिट को जी लिखा है। उसके बाद में क्या लिखा है? ध्यान से देखिए, परमिट को उसने यहीं पे लिख देते हैं। परमिट को उसने क्या लिखा है? परमिट को उसने क्या लिखा है? परमिट को उसने लिखा है जी, उसके बाद में क्या लिखा है? आर, जी आर एन, उसके बाद में आई, उसके बाद में भी, उसके बाद के लिखा गया है। और हम लोगों से क्या पूछा गया है? हम लोगों से पूछा गया है सी। क्या है? क्या पूछा गया है? ध्यान से समझिए मेरे दोस्त, यहाँ पर क्या पूछा गया है आप लोगों से, आप लोगों से क्या पूछा गया है? यहाँ पर पूछा गया है सी ओ, और नीचे लिखते हैं सी ओ, उसके बाद में क्या है? सी के बाद में ओ है, उसके बाद में एन है, सी ओ एन डी, उसके बाद में क्या है? यू है, डी यू सी, और उसके बाद में ई है। इसको किस प्रकार से लिखा जाएगा? तो हम सभी को यहाँ पर ध्यान से देखेंगे। वो चीज़ क्या ध्यान से देखेंगे, देखिएगा यहाँ पर इसमें क्या लॉजिक को लगाया है। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे मेरे दोस्त, इसमें जो लॉजिक लगा है, जानते हैं क्या लॉजिक है? यहाँ से देखेंगे, टी का जो अपोजिट लेटर होता है वो जी होता है, आई का अपोजिट लेटर आर होता है, एम का अपोजिट लेटर एन होता है, आर का अपोजिट लेटर आई होता है, ई का अपोजिट लेटर भी होता है, पी का अपोजिट लेटर के होता है। इसमें क्या किया है, इसको अपोजिट लेटर ऐसे है ना, इसको उसने ऐसे करके लिख दिया है। ये बात को समझ रहे हैं आप लोग। सिमिलरली ये जो लिखा हुआ है ऐसे है ना, इसको भी अपोजिट करके हम ऐसे लिख देंगे, बस बात क्लियर, बात क्लियर हो गया। यहाँ पर क्या, जैसे ई का अपोजिट लेटर भी होता है, सी का अपोजिट लेटर एक्स होता है, यू का अपोजिट लेटर कितना होता है तो एफ होता है, डी का अपोजिट लेटर कितना होता है तो डब्ल्यू होता है, एन का अपोजिट लेटर एम होता है, उसके बाद में क्या है ओ, ओ का अपोजिट लेटर एल होता है, उसके बाद सी, सी का अपोजिट लेटर एक्स होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाए V X F W M L और एक्स, किस ऑप्शन में है तो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। ये बात को आप लोग समझे कि नहीं समझे? बिल्कुल। यहाँ पर इसका अपोजिट ई है, इसका अपोजिट ई है, इसका अपोजिट ई है, इसका अपोजिट ई है। सिमिलरली इसी प्रकार हम निकाल दिए। कितना आसान प्रश्न है मेरे दोस्त, इसीलिए अब हम लोग बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, तेरह नंबर प्रश्न है, एक व्यक्ति की ओर इशारा करते हुए सूरज कहता है वह मेरे पिता की पत्नी की बहन का बेटा है, तो वह व्यक्ति सूरज से कैसे संबंधित है। इस प्रश्न को हम दो तरीका से बता सकते हैं आपको। पहला तरीका फैमिली ट्री बनाकर, दूसरा तरीका हम डायरेक्ट बता सकते हैं। तो सबसे पहले हम डायरेक्ट बताते हैं, उसके बाद फैमिली ट्री बनाकर हम इसको सिखाएंगे। प्रश्न है, एक व्यक्ति की ओर संकेत करते हुए सूरज कहता है, क्या कहता है वह, वह जो वर्ड है वो व्यक्ति के लिए हुआ है। मेरे, मेरे जो वर्ड है सूरज अपने लिए कर रहा है, क्या कह रहा है, कह रहा है मेरे पिता की पत्नी। ये बताइए सूरज कह रहा है मेरे पिता की पत्नी सूरज की कौन हो गई, माँ की बहन, उसकी माँ की बहन उसकी मौसी हो गई, का बेटा है, यानी उसकी मौसी का बेटा है। तो ये बताइए वह व्यक्ति सूरज से कैसे संबंधित है, तो मौसेरा भाई, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अच्छा, अभी तक प्रश्न नहीं समझ, एक बार और समझिए क्या है, मेरे पिता की पत्नी। ये बताइए सूरज जो कह रहा है मेरे पिता की पत्नी उसकी माँ हो गई, की बहन उसकी माँ की बहन उसकी मौसी हो गई, का बेटा है, यानी उसकी मौसी का बेटा है वह आदमी। तो वह आदमी जो है वह व्यक्ति है सूरज से कैसे संबंधित है, तो वो मौसेरा भाई है। अच्छा, हम फैमिली ट्री बनाकर इसको सिखा देते हैं। फैमिली ट्री में पुरुष जेंडर होगा उसको हम लोग बंद करेंगे त्रिभुज में, और महिला जेंडर को हम बंद करेंगे सर्किल में। चलो अब हम सिखा रहे हैं, यहाँ पर प्रश्न कह रहा है एक व्यक्ति की ओर संकेत करते हुए सूरज कहता है मेरे पिता की पत्नी। सबसे पहले बना दो सूरज मेरे। अच्छा, ये सूरज है, ये पुरुष जेंडर है, तो पुरुष जेंडर है इसीलिए इसको हम बंद करेंगे त्रिभुज में। अच्छा, मेरे पिता, इसके बनाने होंगे पिता, इनके पिता, पिता के लिए त्रिभुज यूज करेंगे क्योंकि पुरुष जेंडर है, इनके पिताजी हो जाएंगे मेरे पिता, पिता की पत्नी, तो सबसे पहले इसकी पत्नी बनाना होगा, और इसकी पत्नी क्या होगी, ये सर्किल में बंद होगी क्योंकि महिला जेंडर है। अच्छा, ये पति पत्नी है तो इन दोनों के बीच में एक छोटा सा प्लस सिंबल का यूज हम लोग करेंगे। पत्नी की बहन, इसके बनाना होगा बहन, ये हो जाएगी बहन। अच्छा, ये बहन हो गई, बहन का बेटा है, इनका क्या है वो लड़का इनका बेटा है। ये जो बेटा है यही क्या है, इसको कलर को चेंज करते हैं, यही जो बेटा है यही क्या है, वह व्यक्ति है, यही वह व्यक्ति है। आई जो मेरे है यही क्या है, यही है सूरज। तो ये बताइए सूरज से वह व्यक्ति कैसे संबंधित है, इसके पिता की पत्नी, इसकी माँ का बहन मौसी, मौसी का बेटा, मौसेरा भाई नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तुम फैमिली ट्री बनाकर चाहो तो भी आंसर दे सकते हो। अच्छा मेरे दोस्त, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, अगर किसी भी भाई को फैमिली ट्री बनाने में दिक्कत हुई होगी ना, तो हमारे चैनल पर एक प्लेलिस्ट बना हुआ है ब्लड रिलेशन का, जाकर वहां से आप लोग उसको देख सकते हैं, ठीक है, कि फैमिली ट्री हम लोग कैसे बनाते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलेंगे। अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करें। दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करें। दर्पण प्रतिबिंब में एक्चुअल होता है क्या कि जब हम लोग अपना चेहरा दर्पण में देखते हैं तो हमारा जो दायां चेहरा होता है, सॉरी हमारा जो बायां हाथ होता है, जब हम लोग चेहरा देखते हैं तो जो हमारा बायां हाथ होता है वो दायां दिखता है, जो दायां हाथ होता है वो बायां दिखता है, ऊपर और नीचे सेम दिखता है। क्योंकि एक्चुअल होता है क्या कि लेफ्ट लेफ्ट चेंज हो जाता है राइट में और राइट चेंज हो जाता है लेफ्ट में, और टॉप और बॉटम सेम रहते हैं। इसका मतलब उसी प्रकार केवल अब बायां दायां चेंज होता है दर्पण प्रतिबिंब में। तो इसका दर्पण प्रतिबिंब कैसे बनेगा, इसका दर्पण प्रतिबिंब कैसे बनेगा, उसी प्रकार बनेगा। यहाँ पर एक बॉक्स बनेगा, ठीक है। अच्छा, इस बॉक्स में ध्यान से देखेंगे, ये जो वृत्त है दर्पण के ई साइड में ई बाएं बगल है, है ना, तो दर्पण के ई बगल में ई चला जाएगा दाएं बगल में। हम इसको बनाते हैं, ये जो सर्किल यहाँ पर है ये सर्किल चला जाएगा यहाँ पर। अच्छा, जो त्रिभुज बाएं बगल है ये त्रिभुज आ जाएगा यहाँ पर, त्रिभुज दाएं बगल है तो ये आ जाएगा बाएं बगल। अच्छा, यहाँ पर जो सर्किल किया हुआ है भाग है ये आ जाएगा यहाँ पर, सर्किल ही पूरा कलर किया हुआ। अच्छा, ये जो त्रिभुज है ये आ जाएगा यहाँ पर। और देखो ऐसा कौन सा ऑप्शन में नहीं दिया गया, यहाँ पर देखो ऐसा यहाँ पर सर्किल कलर किया हुआ नहीं है, इसीलिए ऑप्शन डी गलत हो चुका है। ऑप्शन नंबर सी में त्रिभुज को ही उल्टा बना दिया गया, इसीलिए ऑप्शन सी भी गलत हो गया। अच्छा मेरे दोस्त, यहाँ पर हम सभी कोई देख रहे हैं, यहाँ पर ये नीचे वाला त्रिभुज उल्टा बना दिया गया, इसीलिए ऑप्शन ए गलत हो गया। बचा क्या, ऑप्शन बी, यही इसका राइट आंसर हो गया। ठीक है, इस प्रकार से इसको हम बनाते हैं। और एक तरीका और होता है दूसरा, उसके बेस पर भी तुम आसानी से छांट सकते हो। लिखो, दर्पण से जो चीज जितना नजदीक होता है उसका प्रतिबिंब उतना ही नजदीक बनता है, और दर्पण से जो चीज जितना दूर होता है उसका प्रतिबिंब उतना ही दूर बनता है। जैसे दर्पण से नजदीक में है ये सर्किल तो नजदीक में बना, दर्पण से दूर ये त्रिभुज है तो दर्पण से दूर ये त्रिभुज बना, दर्पण से नजदीक ये त्रिभुज है तो नजदीक बना, दर्पण से दूर है तो दर्पण से दूर बना। इस बेस पे भी तुम ऑप्शन को छांट सकते थे मेरे दोस्त। चलिए लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से देखिए। कहता है जैसे डी एफ एच का जो रिलेशन है एच एफ डी से है, उसी प्रकार क्यू एस का रिलेशन क्वेश्चन मार्क से। क्वेश्चन मार्क की जगह इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन आएगा, चलेंगे। सबसे पहले यहाँ पर क्या है, डी डी है, उसके बाद में क्या है डी, उसके बाद में है एफ और उसके बाद में क्या है एच। इनका जो रिलेशन है वो किन से है, एच और एफ और डी से है।
है ना, इसको आप लोग समझ गए। उसी प्रकार हम लोगों को बताना कि क्यू एस और यू का रिलेशन किन से होगा। तो चलेंगे यहाँ पर क्या लॉजिक है, ध्यान से देखिए, कुछ नहीं, यहाँ पर केवल क्रॉस पैटर्न लगाया गया। कैसे, डी चला गया यहाँ पर, एच आ गया यहाँ पर और एफ बीच के बीच है। क्यू चला जाएगा यहाँ पर, यू आ जाएगा यहाँ पर और एस बीच के बीच रह जाएगा। यहाँ पर आ जाएगा यू, यहाँ पर रह जाएगा एस, यहाँ पर आ जाएगा क्यू। तो इसका right answer U S Q, U S Q option B हो जाएगा सही। ठीक है मेरे दोस्त, चलिए तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग सारे प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीका से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जब वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।